हाई एरिवान थैंक्यू फो क्लिकिंग टूटिस वीडियो एंड वेलकम बैक टू माइच चैनल लिविंग विद पू तो आज हम जा रहे हैं रगुनाद जी का मंदिर में दर्शन के लिए सो आपको लेकर चलते हैं तो दर्शन के लिए जाने के लिए हमें एक बीच में मार्केट मिलता है जिसमें हम लोग शॉपिंग बाद में करेंगे पहले दर्शन कर लेते हैं यह रहा मंदिर बहार से अभी हमें अंदर एंटर करना है अंदर एंटर करने से ही कुछ मंदिर का नजारा ऐसा दिखेगा आपको and also इससे history related है क्योंकि यह बहुत ही पुराना मंदिर है and यहाँ पे हम लोग जब आते हैं यह रहा जो main मंदिर है यहाँ पे हम लोग पहले दर्शन करेंगे उसके बाद बाकी जितने मंदिर है वहाँ पे दर्शन करेंगे सो आते ही राइट साइड में हमने गनपती पपा का दर्शन कर लिया है और ये है रहा श्री रगुनाज जी का मंदिर सो श्री रगुनाज जी जो है वो राम जी का मंदिर है सो यहाँ पर राम जी लक्षमन और सीता मा का विराजमां है हमने दर्शन कर लिया है और बाहर हम लोग परिक्रमा लगा रहे थे यहाँ पर आपको दो स्टेचु दिखेगा तूलसिदाज जी का और वालमिकी जी का और आफर देर हम लोग अभी दूसरे जो चारो तरफ जितने मंदिर है वहाँ पर हम लोग दर्शन के लिए निकल पड़े है सो जैसे कि आप लोग देख सकते है नरसिम्हा जी का हमने दर्शन कर लिया और यहाँ पर राधा कृष्ण जी भी है सो हमने इनके भी दर्शन कर लिये है और हमने जितने सारे यहाँ पर चोटे चोटे मंदिर हैं सारे दर्शन कर लिए कहा जाता है कि यहाँ पर हमारे इंडियन जैसे की मैथलोजी में बोलते हैं कि 33 करोर भगवान है वहाँ पर यह मंदिर में आपको बहुत चोटे चोटे ऐसे रूप में हर भगवान मिल जाएंगे सो हमने चारो और घूम के दर्शन वर्शन कर लिए थे और इतना तो वीडियो लेना पॉसिबल नहीं होता था इसलिए मैंने बच कुछ फोटो निकाले थे वही आपके साथ शेर कर जीए और ये मंदिर काफी बड़ा है शायद आपको वीडियो में इतना पता नहीं चलेगा लेकिन इतना बड़ा मंदिर है कि आपको अच्छे से मंदिर का दर्शन करने के लिए आई गेस एक घंडा तो लगी जाएगा लेकिन हम यहाँ पे जादा देर रुके नहीं और गनपती बपा का दर्शन करना बनता ही था यह रहा गनपती बपा अब हम लोग जारे बाहर की और बाहर में जैसकी मैंने बताया था मार्केट बहुत बड़ी मार्केट है यहाँ पे कुछ शॉपिंग वापिंग कर लिया सो बेसिकली हम लोग ने कुछ शॉल वगरे खरीदे स्टॉल वगरे लिये और मैंने कुछ कपड़ा खरीदा और पापा ने खरीद के दिया वोर वाली वीडियो शाहिद मैं आपको नेक्स वीडियो में दिखाऊंगी आदरवाइस यह वीडियो लंबा हो जाता और पास में ही एक वैशनो धावा था तो हमने सोचा यही पर लंच कर ले करके लंच के लिए है राजमा चावल, कुछ सबजी और और अलसो कुछ सलाग जैसा दिया हुआ था खाना बहुत अच्छा था लेकिन बहुत ही तीखा था मिर्ची बहुत ज्यादा थी लेकिन हमें भूब भी ज्यादा लग रही थी तो हमने एंजॉई किया अपना लंच बैसिकली यह वाले जो दिन है यहाँ पर मैं आपको बताओं तो हम लोग मैंने जब आपको शेयर किया था बावे वाली माता, एक्वरियम वाली वीडियो, अमर महल वाली वीडियो, सारा और ये रगुनाल जी का टेंपल, दर्शन आज एकी दिन सारा जो इवेंट है वो एकी दिन में हुआ है सो हम लोग काफी ठक गए थे और हमारा आज का दिन काफी अच्छा था सो हम लोग आ गए अपने रूब में हमने रेस्वेस कर लिया और शाम का समय में हमें दिया था कुछ चाई सो हमने चाई वाई पी लिए और आफ्ट एट एट थर्टी के राउं हमारा डिनर भी आ गया था सो डिनर के लिए आज है कुछ चावल यहाँ पे कुछ है दाल और आज हमें दिया है यह सोयाबीन की सबजी विच लूग वेरी टेस्टी और साथ में दिया है कुछ रोटी और यह रहा मेरा आज का थाली सो आज के लिए बस इतना ही था सो कल हम लोग जा रहे रिटर्न जम्मू सीटी से हम लोग वापस जा रहे बदरवा जहाँ पे पापा का क्वार्टर है सो जब मैं वहाँ पे जाओंगी तो आपको हमने क्या-क्या शॉपिंग किया वो रहे बस्क्राइब बढ़ कि अजब हम लोग बाई